मिक बॉस सेजन 13 को लेकर लगतार आ रही है अब देड शो का ग्रांट पनाले दो वीक पहले ही हुआ और इसके बावजो शो की कंटेस्टन्स लगतार है बिजी शो से बाहर निकल कर भी विवादों में हैं कही कंटेस्टन्स हाल ही में दादा साहिब फल की अवाद को लेकर इडिनाशनल अवाज को लेकर पैशनेबल अवाज को लेकर माहिरा शर्मा को काफी जादर ट्रॉल किया गया अब ट्रॉल तो ही माहिरा शर्मा लेकिन ट्रॉलर्स को माहिरा शर्मा ने कैसे चबाब दिया ये तो आप भी जानते हैं पारस शाबडा की दुल्हनिया बनकर उस सशाधी करोगी शो में जस पारस शाबडा को आपने देखा कि वो नज़र आ रहे हैं उस शो में अपनी नई पार्टनर को जुनने की कोशिश में पूरी की पूरी शो को इंटेटेनिंग बनाते वे तो दूशरी ही तरफ शो को लेकर गौतम गुलाथी की निसाने पर आ गए थे पारस और अब माहिरा शर्मा जब वाइट कलर के फेरी टेल वेडिंग वाले रीम सेक्वेंस के खास अंद कराएंगे हमारे इस शो में पारस और माहिरा के प्राइट एंड ग्रूम वाले लुक को लेकर किस तरह लोगों ने किया होने ट्रॉल जड़ा देखिए ये स्पेशल रेपोर्ट कलर्स के मोस्ट पॉपुलर शो बिग बर्स सेजन 13 में माहिरा शर्मा को आपने देखा होगा कि लगतार वो पारस के साथ रही और शो खत्म होने के बाद पारस जब मुझसे शादी करोगी शो में शादी को लेकर टॉक अफ दो टाउन बन गए तो माहिरा को नया मौका मिला शादी वाले दुलहन के जोड़े को कैरी कर पारस के साथ रोमेंटिक होने कर रिसेंटली एक पोटो शूट हुआ है वारल पारस शाबडा और माहिरा शर्मा की फोटोस का जिसमें तोनों हैपी वेजिट कापल का लुक फ्लाउन कर रहे हैं लेकिन माहिरा के खिलाफ पारस की शादी पर जो पैसले फैंस सुना रहे हैं वो दिल को तोड़ देने वाली इस रिपोर्ट में हम पूरी सच्चाई आपको बताएंगे स्पेशली फारस और माहिरा की दोस्ती को पसंद करने वाले वो दर्शक जानकर होंगे हैरान की इनकी शादी के खिलाफ फैंस है पू और माहिरा अकांच्छा से बेस्ट नहीं है यह न शेख ने भी कहा मत करना यार ये तो जरूर बोला होगा फोटो शूट में भी माहिरा शर्मा ने माहिरा का बनाये गया मजाक पारस शाब्रा ने जब लिखा संथिंग यू पाहिरा अबरकडाबरा पारस शाब्रा विक बेकार लगते हैं ये दोनों साथ में तो वही नौए निकार ने लिखा ब्रो कितनी शादी करोगे आप वही भावना ने कहा इस बारो माहिरा शर्मा ये नहीं बोली कि मत करना यार अम्मी देख रही होगी मत करना यार मज़ाग बना गया उनके सिरिटेटिंग वोईस का से निकाला है लोगों ने माहिरा शर्मा को लेकर अपना सारा का सारा दुस्सा देखे जरा यी कमेंज क्या कहना है सभी का सुना आप में देखा आपने क्या कहना है वीवर्स का क्या कहना है पब्लिक का क्या कहना है फैंड्स का जोड़ी को माहिरा और बारस की जोड़ी को कुछ ने किया है काफी पसंट तो कुछ ने किया है फुलान तरीके से क्रिटिसाइज कुछ ऐसे ही माहिरा लगतार रही है क्रिटिसिजम के मामले में सबसे आगे शो बिग बॉस सेजन 13 में आने के बाद, सेजन 13 में जाने के बाद, सेजन 13 से बाहर निकलने के बाद, एविक्शन के बाद और फिर दादा साहे फाल के आवाद को लेकर भी वो ऐसे ही होती रही है ट्रॉल तो ये था दोस्तो आज का हमारा शो, वक्त हो गया है आपसे इजासुत लेने का, फिर लॉटेंगे ऐसे ही तमाम ट्रॉंडी लेटिस खबरे लेकर देखते रहें, नेक्स्ट नाइन न्यूस, नमस्तार